आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ GAJAR ka HALWA. ये हम सबका बहुत ही फेवरेट होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए इस गाजर की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। कुकर को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। अब हम इसमें घी यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैंने 100 ग्राम घी का यूज़ किया है। ये बिल्कुल प्योर घी है और प्योर घी में अगर हलवा बनाए तो और टेस्टी बनता है। और छोटी इलायची डालने के बाद अब हम इसमें घिसे हुए गाजर को ऐड कर देंगे। यहाँ पर मेरा गाजर वन के जी है। फिर सारे गाजर को डालने के बाद अच्छी तरह से चलाएंगे और इसे पाँच से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। मैंने गाजर को अच्छे से भून लिया है। अब इसमें दूध को ऐड करेंगे। दूध मैंने एक लीटर लिया है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। अब इसे अच्छी तरह से गाजर को दूध में कुक करेंगे ताकि दूध पूरी तरह से ड्राई हो जाए और गाजर भी गल जाए। ये देखिए, दूध पूरी तरह से रिड्यूस हो चुका है। इसे पकाने में मुझे 20 मिनट लगे हैं। अब इसमें शुगर ऐड करेंगे। यहाँ पर शुगर मैंने दो कप लिए हैं और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। इसके बाद कद्दूकस किए हुए नारियल को ऐड करेंगे। फिर उसके बाद कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देंगे। यहाँ पर आप अपने पसंद का भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं और फिर इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। अब इसे इस तरह से पकाएंगे कि चीनी जो थोड़ा बहुत भी पानी छोड़ेगी वो भी ड्राई हो जाए। तो इसे चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। ये देखिए, शुगर पूरी तरह से हलवे में डिज़ोल्व हो चुकी है। कितना यमी और Delicious Gajar ka Halwa बनकर तैयार हुआ है। तो देखा आपने कितनी आसानी से मैंने GAJAR ka HALWA बनाया। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।